गॉड़ मॉर्णिंग कैसे आप से भी लोग वलकम बेक टू मैं यूट्यूब चैनल जो गाइस मैं होब करता हूं कि आप सब लोग बड़े अंगर अपने घ्रों में सब सबस्ते होंगे आज हम जा रहे हैं रोपडी वहाँ पेम थोड़ा घ्रों में जाएंगे और घ्रों में जाएंगे नहाने के लिए बागी आपको नीचे ख़ड दिखाते हैं कितनी अच्छी है तो जैसे कि आप देख सकते हैं वो सामने खड़े हैं और ये मेरी बहने जा रही है आगे तो ये गाइस जो रोपडी का रस्ता है एक तो काफी खतरनाग है क्योंकि यहां पे काफी सारे पत्थरें और पत्थरों की होने की वज़ा से यहां पेर फिसलती हैं और देखो गिरने का डर रहता है और यह गाइस हमारे घर से कम से कम में ख्याल से दो किलोमेटर दूर होगा और यह खड़ी चिड़ाई है जिसकी वेसे आदमी काफी ठक जाता और यह देखिए अगर यहां से बंदे का पैर फिसला तो सीधर नीचे जाएगा और उसके बचने की उमीर तो बि देख सकते हैं का सीधी चुढ़ाई की यहां से आ ह से भी हमें और नीचे जाना है और वह देख सकते हैं ऑपे पूट मेरा चोटा भा GU यह नहीं हो नहीं के अमए देंदे नहीं समुले आप को नीचे सिधा है खद में मिलेंगे और अगर कुछ दिखाने लाएगा तो वही दिखाई देंगे अब वहाँ देख सकते हैं वह मेरे ताया साई जी है जो की घास काट रहे हैं अब हमें आते वक्त वही घास लाना है वापस यहां को उपर और आज तो काफी हमारी बैंड होजने वाली है काफी बैंड होजेगी क्योंकि यह चड़ाई है यह अगर हम खाली चड़े तब भी काफी सांस चड़ जाती है पर आज तो मैं आपस काफी सारों समान होगा मलब घास ही होगा और घास तो भारी होता है काफी और इसके वह समाराज काफी सांस फूल लेगा चलो गाइस अभी तो काफी खतानाक है बाद में व्लॉक करेंगे बना कहीं घरकूर ना जाओं तो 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 रिकाई सारे वहां पर सब लोग अब घास काटेंगे में को तो घास काटना आता नहीं है मैं तो देखता हूं सीधा खड़ निकल जाता हूं के लई बाग देखते हैं लोग क्या बोलते हैं उसके हसाब से जाएंगे देख सकते हैं अब हम खड़ के काफी निजदीग पहुंच चुके हैं और ये खड़ को अवराल व्यू है और वह देख सकते हैं इस वार खड़ में यह जो भी जितने भी फिसलन वाले पत्थर थे ना जित जाए जैसे मारे पहले पिछ जब पहले बारी गए खड़ उमारे पैर आप फिसल रहे थे तो हॉप सो कि इस वार मरे जादा पैर ना फिसले और बाकी यह रस्ता आप काफी यह जाला देंजरस वाला रस्ता है तो अध्या को व्लॉग करना बंद करना पड़ेगा कई मैं ग है कि यहां से अगर हमारा पैट फिसला तो सीधर वहां नीचे जाके गिरेंगे कि एक घंटे की एक घंटे चलने के लगातार चलने के बाद हम फाइनली खड पहुंच चुके हैं और जोश आप देख सकते हैं कि इतना ही हाई हो रखा क्योंकि आज पानी काफी साफ है और पत्थरों की लगे की नहीं कि पिछली बाद तो पत्थरों के हमें काफी लगी थी जिसके ऐसे पता नहीं कहां कहां नहीं ऐसी जगह नहीं पड़े थे कि मैं आपको बता भी नहीं सकता और बागी आप देख सकते हैं ओवराल व्यू कितने ही अच्छा है हर तरफ और गाई इस पानी दिखाता हूं मैं आपको एक सेकेंड रूखो जड़ा सामने पानी काफी अच्छा है पानी काफी ठंड होना है ना अब यह गारावनी ठंड है अब देख लिए होगा पानी पुनी तो चलो चलते हैं एक अभी यहां पर चलना थोड़ा वह प्रेशर तो का वे लक्षु को पीछे पगड़के रखना यह निकलना जा पानी के साथ ही एक मुना हाओ । घंड हाओ कि अलग लग बनाई है कि हम खड़े पूरा फुल नमजा कर रहे हैं और इधर पानी का प्रेशन इतना है कि हमें अपने आपको काबू करने का मौक का इडिल रहा है और पूरा बैते प्याते आगे को जाए गाइज ये देख सकते हैं अब सब जा रहे हैं उल्टी यहां से हो अब डिल्टाजन अब अपना जाता है मैं कर सकते हैं यहां पर खट पार पर करने जा रहे हूं और उनके पासप्र करने मेरे को नरी को सब ने कि काफी जूर लग रहा है कि अधर कि आज़र लेख सकते सब्सिरा यहां पर एह लिक्ता रहा पड़िया ही आपन खेल आप पार कर लिया है अब इनके पास चलते हैं यह मैं खेल से गाने गुने गारी यह दर अब यो यो इस भी आया हूं लेके आई थी ओज़नी इंटेरियर इंदा आप देजी दो अजमखा सiqu正 को से झंग जट को चाँ ऊकाँ आबसा आबसा आफ आबसा कर दो कर दो कर दो कर दो अब जा रहे हैं घर की तरफ घर नी उपर हमने भी घास ही लाना थोड़े था और श्रीर अपुरा ठक चुका है बाकी उमीद तो है नहीं कि घास गुज उठा पाएंगे चुलबा की देखते हैं और अब इस खाड को आखरी वरी आखरी वारी आरे हैं वहम इस खड में आप कब आएंगे और अब यहां को काफी ज्यादा खड़ी चड़ाई भी चड़नी है और श्रीर में जान जड़ा भी है नहीं चोलो गाइस अब आपको बाद मिलते हैं अब चड़ाई स्टार्ट हो चुकी है और हमको इतनी उपर जाना है कि आप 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 दे सकते हैं लैंड स्लाइड होगा है यहां पर सारी सड़क गाई वो रुखी है और इस ताम यह को साज चड़ी हुई है क्यूंकि मैं इतनी नीचे से उपर आ रहा हूं और अभी और उपर जाना है तो सांस काफी ज़्यादा चड़ रखी है आप देख सकते हैं अब हम खड़ से आ चुके हैं और हमने भी घास उठा लिया है बहन्स के लिए और अभी मैं काफी दूर जाना है और दो किलोमेटर यहां से मारा घर तो कम से कम कोई आदा एक घंटा तो लगेगा आराम से और है भी सारा चिढ़ाई का रस्ता है तो अब तो सारी जान निकल जाएगी है अब कर दो कि अब है तो अब हमने यहां पर रोटी खाने के लिए थोड़ा ब्रेक लिया हुआ है और हमें अभी उपर वहां पितनी उपर जाना है और आजिया तो